Worldwidepost दोस्तों, Turkey और Somalia के रिलेटेड एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है। Somalia के प्रेसिडेंट हसन शेख महमूद ने एक स्ट्रैटेजिक खेल खेला है। Turkey के प्रेसिडेंट रजब तैयब एर्दोगान के साथ मिलकर एक एग्रीमेंट किया गया है Somalia और Turkey के बीच। Somalia गवर्नमेंट ने Turkey के साथ एक maritime security का एग्रीमेंट को अप्रूव किया है रिसेंटली, जिसके चलते Turkey Somalia और Somalia की नेवी को बिल्डअप, डेवलपमेंट और कई तरह की असिस्टेंस को प्रोवाइड करेगा, हेल्प करेगा। और यही नहीं बल्कि ये भी है कि वो Somalia के टेरिटोरियल वाटर को Turkey प्रोटेक्ट भी करेगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक Turkey के वॉरशिप Somalia के कोस्ट को निगरानी कर सकती है। वो इंडियन ओशन में 10 साल तक, सोचिए 10 साल तक एक्टिव हो सकते हैं। लेकिन आपके दिमाग में ना एक सवाल आना चाहिए कि जी मगर Somalia ने Turkey को ही क्यों चुना? बहुत सारे देश है ना, यूरोप है, फ्रांस है। देखिए इसकी बहुत से वजहें हैं। Somalia को लगभग दो डिकेट्स हो गए, यानी कि 20 साल से कई सारे चीज़ों का सामना करना पड़ रहा है। हाल ही में Somalia के कोस्ट पर कब्जे के केसेस बढ़ गए हैं और करंट सिनेरियो में हाल ही में Red Sea में यमन की हौतीस ग्लोबल ट्रेड को डिस्टर्ब कर चुकी है और इसका फ़ायदा उठाकर Somalia के पायरेट्स इस एरिया में ना ज़्यादा टेररिज्म फैलाने का काम कर रहे हैं। शिप्स की ट्रेड को यहाँ नुकसान पहुँचा रहे हैं, लूट मार कर कर चल जा रहे हैं। ये सब इंपॉर्टेंट वजहें हैं। लेकिन इस Somalia का असल निशाना ना कुछ और ही है। दिखने में हमें ये दिखता है कि Turkey Somalia कोस्ट को टेररिस्ट से बचाएगा जो Somalia लॉस को तोड़ते हैं। असल में वजह कुछ और ही है। असल में Somalia के मैरिटाइम बॉर्डर्स का जो सीन है ना, हमें Ethiopia के नज़रिए से देखना होगा। पहले हम Ethiopia के नेबर्स Somalia के साथ किए गए एक डील के बारे में बात करेंगे, उसके बाद आते हैं। ये डील लगता है कि Ethiopia के इरादों को रोकने और उनके पोर्ट प्लान को रोकने के लिए की गई है। इजी मैं बोलता हूँ, सिंपल मैं बोलता हूँ, Somalia Turkey के साथ क्या खेल खेल रहा है यहाँ पर। Ethiopia तो लैंडलॉक देश है, मतलब इसका कोई अपना खुद का पोर्ट नहीं है, मतलब उनका कोई भी डायरेक्ट एक्सेस पोर्ट तक नहीं जाता है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर ए बी अहमद को समझ आ गया है कि उनकी देश की ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए एक पोर्ट का होना, एक बंदरगाह का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी वजह से इस साल 1 जनवरी 2024 को Ethiopia ने Somaliland के साथ एक डील फाइनल किया है जो पोर्ट एक्सेस पर फोकस करता है। याद रहे, Somaliland और Somalia अलग अलग है। Somaliland चाहता है कि वो एक इंडिपेंडेंट देश बन जाए Somalia से अलग होकर, लेकिन Somalia कहता है कि पूरा का पूरा Somaliland Somalia की टेरिटरी को बिलोंग करता है। असल ये गड़बड़ है यहाँ पर। और Somaliland की अपनी गवर्नमेंट भी है, लेकिन इसके बाद भी ना Somalia ने Somaliland पर अपनी पावर को मेंटेन कर कर रखा हुआ है। Ethiopia की ये कदम उनकी डिटर्मिनेशन को दिखाता है कि वो कैसे मैरिटाइम एक्सेस को सिक्योर करना चाहती है, एक लैंड लॉक देश होते हुए भी, जो उनके इकोनॉमिक एस्पिरेशंस के लिए बेहद ज़रूरी है। Somaliland के साथ मिलकर Ethiopia अपनी ज्योग्राफी लिमिटेशंस को ओवरकम करना चाहता है और ट्रेड और कनेक्टिविटी के लिए एक रास्ता बनाने की कोशिश कर रहा है।
लेकिन ये डेवलपमेंट कंसर्न्स और डिस्कशंस को उठा रही है regarding regional dynamics, maritime resources के लिए कंपटीशन और नेबरिंग कंट्रीज के लिए पोटेंशियल इम्प्लीकेशंस। इस रीजन में मैरिटाइम एक्सेस का स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस बेहद ज़्यादा है, जिसकी वजह से ये एक कंसिडरेबल इंटरेस्ट और डिबेट का टॉपिक बन गया है। Ethiopia Port एक्सेस के लिए Somaliland के साथ एक डील कर रहा है, जिसे Ethiopia अपने नेवल पर्पस के लिए Somaliland के कोस्ट का इस्तेमाल कर सकेगा। लेकिन एक बड़ा मसला ये है कि Somaliland को ऑफिशियली कोई इंडिपेंडेंट नेशन नहीं मानता है। Somaliland को पूरी दुनिया में रिकग्निशन नहीं है। Somaliland ने 1991 में Somalia से अलग होने की कोशिश की थी और उसके बाद ही डी फैक्टो इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट यहाँ फॉर्म हुई है। लेकिन किसी भी देश ने Somaliland को इंडिपेंडेंट नेशन के रूप में नहीं माना है। दुनिया के लिए Somaliland Somalia का हिस्सा है और इसलिए किसी भी देश ने Somaliland को रिकॉग्नाइज नहीं किया है। इस रिकॉग्निशन की कमी से कोई भी देश Somaliland के साथ किसी भी तरह की एग्रीमेंट्स या डील करने से कतराता है, हजार बार सोचता है, क्योंकि ये ऑफिशियल सब देशों के लिए Somalia का हिस्सा है। कल पता नहीं कल को कुछ बड़ी गड़बड़ हो जाए, इनका ट्रेड बर्बाद हो जाए, इसको कुछ भी नहीं बोल सकते कब क्या हो जाए। अपनी इंडिपेंडेंट एंटिटी के तौर पर रिकॉग्नाइज होने की कोशिशों के बावजूद भी Somaliland का Somalia का हिस्सा होना Ethiopia के पोर्ट एक्सेस और नेवल डेवलपमेंट के इरादों के लिए एक बड़ी मुश्किल खड़ी कर देता है। इस मामले में अगर Somaliland को प्रोग्रेस करना है तो एक बड़ी सी सियासत और राजनीति माहौल को एड्रेस करना ज़रूरी है और Somaliland की सोवरेनिटी को इंटरनेशनल रिकॉग्निशन हासिल करने के लिए एक डिप्लोमेटिक एफर्ट्स की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी। और साथ में अगर इसको और भी ज़्यादा स्पीड अप करना है तो Somaliland को Africa यूनियन का सपोर्ट होना भी ज़रूरी है। Ethiopia ने Somaliland के साथ जो डील की है, जैसे कि वो एक इंडिपेंडेंट नेशन है, ये टेंशन्स को और भी बढ़ा दिया है, खासकर Somalia के साथ। Somalia को लगता है कि ये पोर्ट डील सीधा उनकी अथॉरिटी को चैलेंज कर रहा है और ये सिर्फ पोर्ट तक ही सीमित नहीं है। रिपोर्ट्स के मुताबिक Ethiopia Somaliland की इंडिपेंडेंस को ऑफिशियल रिकॉग्नाइज कर सकता है। ये ख्याल Somalia को खौफनाक लग रहा है क्योंकि ये उनकी अपनी टेरिटरी और सोवरेनिटी को कमजोर कर सकता है। इस सिचुएशन में Turkey एक अहम किरदार अदा कर सकता है। Turkey का नया मैरिटाइम डील Somalia को फायदा पहुंचा सकता है। Turkey ने रीजन में अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाया है और Africa में स्टेबिलिटी को मेंटेन करने में इंटरेस्ट रखता है। और यही नहीं, Turkey ने बायरक्टर टीबी जैसे ड्रोन्स Africa यूनियन जैसे देशों को सेल किया भी है। आखिर में ये सिचुएशन रीजन के पॉलिटिक्स के कॉम्प्लेक्सिटीज को हाईलाइट करता है और Horn of Africa में पावर का डेलिकेट बैलेंस हो रहा है। यहाँ पर Ethiopia की एक्शंस Somaliland के साथ पूरी रीजन के लिए सिग्निफिकेंट इम्प्लीकेशंस रखते हैं और Turkey जैसे बाहर के प्लेयर्स का इन्वॉल्वमेंट एक और कॉम्प्लेक्सिटी लेयर ऐड करता है। सोमाली प्रेसिडेंट ने बहुत कोशिश की है कि Ethiopia को समझाने के लिए ताकि वो सोमाली टेरिटरी की इंडिपेंडेंस और यूनिटी को रिस्पेक्ट करे एक नेबर की तरह और अपना फैसला वापस ले। उन्होंने कहा कि ये डील Ethiopia को पीछे हटने पर मजबूर कर सकता है। आफ्टर ऑल क्या Ethiopia के प्राइम मिनिस्टर एबी अहमद हिम्मत कर पाएंगे टर्किश नेवी से लड़ने के लिए? याद रहे, Turkey एक NATO मेंबर है और एक NATO मेंबर पर की गई अटैक सभी NATO के लिए अटैक है। तो ये केस में Ethiopian aggression almost out of the question है। अब ये ए बी अहमद के ऑप्शंस को सेवरली लिमिट करता है। मैरिटाइम डील एक स्मार्ट मूव है सोमालियन प्रेसिडेंट की तरफ से। आगे सोमालियन प्रेसिडेंट ने अपना स्टेटमेंट भी दिया है। तो ओवरऑल अगर कुछ यहाँ पर गड़बड़ की जाती है तो Ethiopia की तरफ से तो Somalia आज से एक और जंग शुरू करेगा Africa में, और बहुत हद तक लॉस के हिसाब से ये अपनी इंटरनेशनल ड्यूटी को निभा रहा है। लेकिन सिग्नल काफ़ी क्लियर है, उन्हें लगता है कि उन्होंने इथोपियन को कोने में कर दिया है और वो कॉन्फिडेंट है कि दुनिया Somalia के साथ है। अब Ethiopia कोर्ट भी इसमें शामिल होगा। जब दुनिया वॉर की शौक महसूस करेगी, india एक ताकत का परचम बनकर खड़ा हो सकता है ताकि इंडियन ओशन को स्टेबल रखा जा सके। ओवरऑल india ही एक लौता देश है इस पूरे रीजन पर, चाइना का तो दूर दूर तक कोई इक्वेशन नहीं बनता यहाँ पर। चाइना अपना फ़ायदा ही सोचेगा उल्टा, तो देखने वाली बात होगी। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपको इसका जवाब दे दूंगा, साथ में हार्ड भी दे दूंगा। और अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखे तो international affairs के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching, thank you for hearing and always God bless you all.